Hello YouTube family, welcome to Pharmacy channel. मैं हूं फार्मासिस्ट अभिषेक कुमार। दोस्तों, अक्सर लोगों को अपने जीवन में विटामिन की कमी या खून की कमी जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। ये समस्या उनमें खासकर तब आती है जब उनका खान पान सही से ना हो, तो उनमें खून की कमी अगर आ जाती है तो उसको हफ्ते भर में दूर करने वाला सिरप का आज मैं रिव्यू लेके आ गया हूँ। इस सिरप का नाम है dexa orange syrup. Dexa orange syrup क्या है, किस तरीके से काम करता है, क्या डोज है, किन लोगों को इसको नहीं लेना चाहिए, कौन-कौन से लोगों में किस-किस बीमारी को ठीक करती है, ये सब कुछ मैं डिटेल में बताऊंगा। और वीडियो बहुत मेहनत से ला रहा हूँ तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। dexa orange syrup को फ्रैंको इंडियन प्राइवेट लिमिटेड का नाम की फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है। ये कंपनी का सबसे popular product dexa orange syrup ही है और ये बहुत ही पावरफुल और बहुत ही काम का सिरप है। नॉर्मली लोगों में खून की समस्या को बहुत जल्दी सही कर देता है। dexa orange syrup के कुछ और भी इस्तेमाल है, मैं आपको आगे बताऊंगा। साथ ही साथ ये जान लीजिए, ये सिरप एक प्रिस्क्राइब सिरप है, डॉक्टर की सलाह पे लेना चाहिए। नॉर्मली लोग अपने मन से ले लेते हैं, तो अपने मन से मत लीजिए। उसके क्या रीज़न है मैं आगे आपको video में बताऊँगा। अब जान लेते हैं dexa orange syrup में क्या-क्या और कौन सी चीज़ कितनी मात्रा में पड़ी होती है। तो जो डेक्सा ऑरेंज का composition है, इसमें सबसे पहली चीज़ जो है वो है ferric ammonium citrate. Ferric ammonium citrate की मात्रा 160 mg है। इसमें साइनोकोबालामाइन 7.5 माइक्रोग्राम पड़ी होती है। और इसमें जो तीसरी चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट पड़ी है उसका नाम है folic acid. Folic acid 0.5 mg पर 15 ml में पड़ी होती है। अब जान लेते हैं डेक्सा ऑरेंज से होने वाले कुछ side effect मतलब नुकसान के बारे में। सिरप है तो नुकसान भी दे सकती है। पहला है डिप्रेशन, लोगों को तनाव महसूस हो सकता है। बिटर टेस्ट इन माउथ मतलब कि उनके मुंह में कड़वाहट बनी रह सकती है। ब्लोटिंग मतलब उनके शरीर में कहीं ना कहीं सूजन आ सकती है। एब्डोमेन पेन मतलब उन्हें पेट दर्द हो सकता है। तो यही सब देखते हुए मैंने आपको सलाह दी है कि डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन पे ही ले, अपने मन से मत लें। अब हम लोग जान लेते हैं ये हमारे शरीर में किस तरीके से काम करती है, मतलब dexa orange syrup का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है। तो हमारे शरीर में जब ये पहुंचती है तो विटामिन बी ट्वेल्व और फोलिक एसिड हमारे शरीर में रेड ब्लड सेल की मात्रा बढ़ाने लगते हैं, उनके फॉर्मेशन को बढ़ा देते हैं। इसी तरीके से हमारे शरीर में जब ये सिरप जाता है तो इसमें प्रेजेंट आयरन हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन और रेड ब्लड सेल की मात्रा बढ़ाने का काम करती हैं, प्रमोट करने का काम करती हैं। इस तरीके से ही हमारे शरीर में कुछ ही हफ्तों में बीमारियों को दूर कर देती है। अब जान लेते हैं dexa orange syrup का ड्रग इंटरेक्शन। डेक्सा ऑरेंज का जो पहला ड्रग इंटरेक्शन है वो है नियोमाइसिन दवा। नियोमाइसिन दवा के साथ इसको नहीं लेना चाहिए। कॉल्चिसिन दूसरी है, तीसरी है क्लोरमफेनिकॉल और लास्ट है मिथोट्रेक्सेट। इन दवाइयों के साथ इसको मत लीजिए, नहीं तो कोई ना कोई शरीर में side effect आ सकता है या फिर इसका असर ख़त्म हो सकता है। अब हम जान लेते हैं dexa orange syrup का कंट्रा इंडिकेशन, मतलब ये कहाँ कहाँ कौन कौन सी बीमारियों में बिल्कुल नहीं लेनी है। तो ऐसे मरीज जिनमें हाइपर सेंसिटिविटी है या फिर एट्रोपिक गैस्ट्राइटिस है। एट्रोपिक गैस्ट्राइटिस का मतलब होता है जब पेट में सूजन आ जाए या फिर पेट के अंदर कहीं सड़न पैदा हो जाए तो वो कंडीशन एट्रोपिक गैस्ट्राइटिस कहलाती है। इन सभी कंडीशन में dexa orange syrup पूरी तरीके से कंट्रा इंडिकेटर है, मतलब बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना है। अब जान लेते हैं dexa orange syrup की मेडिकल यूजेस की, मतलब dexa orange syrup वाकई में कौन कौन सी बीमारियों को ठीक करती है, उसे बहुत ध्यान से सुनिएगा। जिन मरीजों में अनीमिया की शिकायत होती है, मतलब खून की कमी होती है, तो उन मरीजों को dexa orange syrup अगर देते हैं तो दो हफ्ते के अंदर ही उनकी खून की समस्या सही हो जाती है। ऐसे मरीज जिनमें आयरन डिफिशियंसी है उनमें इसका इस्तेमाल किया जाता है आयरन डिफिशियंसी को दूर करने के लिए। अगर किसी व्यक्ति में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी है तो उसको सही करने के लिए dexa orange syrup का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये सब इसके मेडिकल यूजेस हैं। अब बात करते हैं dexa orange syrup का डोज, इसके बाद बताऊंगा मैं आपको इसका प्राइस। एडल्ट में dexa orange syrup एक से दो चम्मच रोज़ाना शाम को सोने से पहले लेना है। इसी तरह बच्चों में लगभग आधा चम्मच सुबह और शाम दे सकते हैं, लेकिन जब खाना खिला दें उसके बाद। डेक्सा ऑरेंज का जो प्राइस इंडिया में रखा गया है वो दो सौ एम एल के सिरप के लिए एक सौ तेईस रुपये रखा गया है। इसे आप डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे खरीद सकते हैं। दोस्तों मेरा नेक्स्ट वीडियो भी आने वाला है, उसका टॉपिक है डाइजीन सिरप। तो डाइजीन सिरप को देखने के लिए और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो अभी का भी चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं आपके लिए बड़ी मेहनत से वीडियो बनाता हूँ। साथ ही साथ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। कमेंट में आप बता सकते हैं कि मैं और कौन-कौन से टॉपिक आपके लिए लेके आ सकता हूँ। और मेरे कुछ नए वीडियो भी अपलोडेड हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। मैंने नियर अबाउट सभी सिरप पे एक एक वीडियो बना रखा है, आप उसे देखिए। इजी फार्मा ट्रिक का वीडियो देखिए और मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट video में। Thank you for watching.